जाडियों में से निकल के राजया दसरत वहां आया जहां शर्वन कुमार तीर से गायल शर्वन कुमार ने देखा ओहु ये तो खुद अंसी मारा गया क्यों? क्यांकि रिष्टे में राजया दसरत का जो शर्वन कुमार तो वो सगा बाहन जा लागया करता था एक वार जोर दारता लिया हो जो शर्वन कुमार की माता जी थी तो वो राजया दसरत की बहन थी सेजिना राजया दसरत रोया की सर्वन भगत गोर से देख्या की सर्वन भगत गोर से देख्या राजया ने पहचान लिया और होस ढगर गे थे राजिया के दर्द सखापन लगया हिया की रोने लगया ने ये हातों से आज शघाब हन्या मार दिया और मा जाई रो रो मर जागी मने आज ये जुल अपार की रज़त पच्टाने लगा और पच्टा करके कहने करें सरवन पमार कि तुम कौन कि मैं तेरा मामा राजा दसरत हूँ अरे मामा क्या तुम मुझे मारने के खातर यहां बैठा था सर्वन कुमार के गात से खोन जारी आखों से नीर सर्वन कुमार को राजा दसरत में छाती से लगा रेलाल मेरे से बहुत बड़ी गल्ती हो गई मैंने अन्याने में बांग छोड़ दिया मैंने समझा कोई जंगली जीव जानवर होगा लेकिन मुझे नहीं पता था कि मेरा बांग जा हो सके तो लाल मुझे माप कर दे सजनो रो रो करके रो रो करके वो शर्वन कुमार राजा दस्तरत से क्या कहीं लगा और राजा दस्तरत सर्वन कुमार से किस तरह से गल्ती मांग दे ला सजनो यहां मामा और बहन जे दोनों रो रहे सर्वन कुमार किस तरह से आदेस देगा अपने मामा के लिए सजनो अरे ओ पापी तुने तीर मार करके तुने अच्छा नहीं किया सर्वन क्या मुझे मारने के लिए तुम्हें यहां बैठे थे क्या तुम्हें तीर चलाने के लिए और कोई नहीं मिला मैंने जानकर ये तीर नहीं चलाया मुझे एकिनार बटा जो कि मैंने तुम्हारा क्या बिगाला मैंने तुम्हारा कौन सा बुरा किया मैंने तुम्हारा कौन सा बुरा सोचा जब तुमने आज कि ये मेरे गात में तीर मारा है मैंने तो कोई जंगली जानवर समझ करके ये सब्द पेदी बान चला था सर्मान। मैं आप से कुछ कहना चाहता है। कहो पता नहीं पता नहीं ये सांस कितनी देर चल रही है। पता नहीं ये आवाज कितनी देर और निकल रही है। ये मुझे आवाज हो जुगया है कि कुछ न कुछ देर में मेरे प्रान निकलने वाली है। लेकिन मेरे प्रान निकलने से पहले मेरी बातों को गौर से सुन करके लिख लेना। और मैं आप से कुछ कहना चाहता हूँ। कहो सर्वन कहों। कहो है। निर्गात मैं ओंपे दर्दी जो मार्याती रगात मैं ओंपे दर्दी जो मार्याती रगात मैं और निर्दोशी पेवार किया ओंपे दर्दोशे कारी रे मिरग जान के रे मिरग जान के पाने छोड़ दिया जुल में किया मन भारी रे और बान लगया और बान लगया बान लगया मेरी छाती मैं बान लगया मेरी छाती मैं खुन गात से जारी रे मैं अपराधी तेरा है मनलेली जान तुमारी रे मैं अपराधी तेरा है मनलेली जान तुमारी रे अत्याचारी तू बेठ्या था इस गात मैं हुई कलती मुझे सबारी चोड़ू हात मैं ते दर्दी क्यों मार्याती रगात मैं ते दर्दी क्यों मार्याती रगात मैं हे पापी अत्याचारी मैं इतना रपूशना चाहता हूं कि तो कहां का रहने वाला है कौन है यहां किस लिए बैठा था मुझे लगता है कि तुम मेरे आने का इंतियार कर रहा था तुम मुझे नहीं जानते मैं और कुछ कहना चाहते हैं और कुछ कहना चाहते हैं और तू बन करके काल मेरा बता कौन कड़े पे आया रे अवदपुरी का मैं दसरत ये जिसने पाप कमा आया रे अरे ओहतीहारय हथे तू अवदपुरी का राजा हाँ मैं अवदपुरी का राजा दसरत हूं क्या तू मेरा मामा राजया दस्रत है याए अरे ओहत्यारय मामा आतने ओ हत्या रे मामा तने शगा बान जा ओ हत्या रे मामा तने लाल बेहन का खाया रे किया गोर अपराद आज मने खास बान जा खाया रे किया गोर अपराद आज मने खास बान जा खाया रे तुल आया रे मत मेरे भात में तुल आया रे और मत मेरे भात में वोई गलती मुझे सबारी गलती मुझे सबारी तुल आज में ते दरगी जो मार्या तीर दात में वे गलती मार्या तीर दात में गलती में ओ बेदरवी मजे इतने बता दे तू लाया मौत मेरे बात में क्या इससे इस मौत को तू मेरा बात में मेरा बात बरना चाहता है नहीं सरवन नहीं और नहीं मैं ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहता था यह तो सब काम अंजाने में हो गया तुम्हें यह नहीं मालूम कि मैं यहां कट भोगता हुआ मैं क्या काम करने के लिए आ रहा था और कहा के लिए जा रहा था मैं सब इन बातों से अनुबेगी हूं सरवन मैं नहीं जानता कि तुम किसी लिए यहां आये थे और किस के लिए पानी लेकर जा रहे थे तुम मेरे माता-फिता के बारे में तो भली भाटी मुझे दुनिया दिखाने के लिए मुझे इस दुनिया में लाने के लिए इड ए मेरे माता पिताने अपने सारे अर्मानों पर पानी फेर करके मुझे इस दुनिया में लाए मुझे इस दुनिया को दिखाया मुझे इस दुनिया दिखाई लेकिन उन्होंने मुझे दुनिया दिखा करके अपने आँखों की जोती को खोया जानता हूँ सर्मन लेकिन तूने पापी तूने अच्छा नहीं की तो मैं बगवान माफ नहीं करेगा सुनिये मैं क्या काम कर रहा था सुनिये बताईए अरे अंदे मात पेता मेरे लाया तीर्थ कराने को परती अमर इला दिये मेरा जी करता मर जाने को और और सहारा ना कोई भे और सहारा ना कोई भे उनकी दिर बन दहने को मैं जी नहीं मर बैठा कैसे जे लू जबर उलाने को नहीं और कोई साथ मैं समझाने को नहीं और कोई साथ मैं, वोई गलती मुझे का भारी, वोई गलती मुझे का भारी, गेड़ु आत मैं वे दर्दी क्यों मार्या तीर गात मैं मैं प्राणी निकलने से पहले आप से हाथ योड़ करके प्राथ ना करना चाहता हूँ मेरे अंदे माता पिता जिन्होंने, जिनको मैं तीरत कराने के लिए लाया, मैंने कुछ तो तीरत पूरे कर लिए लेकन मेरे अर्मान धूरे रह गए, मेरे मात पिता के तीरता धूरे रह गए मैं पानी लेने के लिए यहां उन्होंने भेजा वो यहां से कुछी दूरी पर एक पीपल का पेड है पीपल के पेड के नीचे गहरी छाया में मेरे माता पिता जो पानी के प्यासे बैठे एपापी मेरा इतना कहन पुगा दे मेरे अंधे माता पिता को पानी पिला दे मैं तो उनको पानी नहीं पिला सका अपने हाथों से लेकिन उनको पानी जाकर के पिलाना और एक काम करना कौन सा कि जब तक वो पानी ना पीवने पानी पीने से पहले उन्हें मेरे बारे में कई भेद मत बता उनको पानी पिलाना और पानी पिला करके फिर उनको मेरे बारे में भेद बताना तोकि मैं जानता हूँ अपने माता पिता को अगर उनको पहले भेद बता दिया तो वो मेरे अंधे माता पिता पानी के प्यासे जो पानी के प्यासे मेरे गम में अपने प्राण त्याग देगा और मैं नहीं चाहता कि मेरे अंधे माता पिता बिना पानी के प्यासे मर जाए लेकिन ए अन्याई निर्दई हत्यारे मामा ये से बहनगे की एक जाते जाते का पील सुन ले न क्योंकि उसके बाद ये अपील करने के बाद मैं दुनिया में जिन्दा नहीं रहूं सुनिये मेरे सुनाई ये अरे हैं प्यासे माबाप मेरे उन्हें जाके नीरे पिल ये तू मेरा काल जा भटता बेटा खड़ हमें मत जाई ये तू और जब तक पानी ना पी वे वे जब तक पानी ना पी वे उन्हें मत ना मर्या पत जाई ये तू लिख देगा हरे रा में पैसला सुरे से बेला गई ये तू और लिख देगा हरे रा में पैसला सुरे से बोला गई ये तू जा पईये तू शिक्षा बैसलात मैं हुई गलती मुझे सबारी हुई गलती मुझे सबारी चोड़ू आत मैं बेदर्दी युमार्याती रगात मैं हुई गलती मुझे सबारी बेदर्दी युमार्याती रगात मैं बेदर्दी युमार्याती रगात मैं